Hello बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज अपना नया चैप्टर, जो Vidya Question Bank की हमारी पूरी सीरीज़ चल रही है उसमें आज आपका नया चैप्टर है, ये भूगोल से है और इसका आपका टॉपिक है संसाधन एवं विकास। फिर से संसाधन पे प्रश्न पूछा गया है, संभावी संसाधन और विकसित संसाधन। ठीक, क्योंकि देखिए जो आपका पाठ है उसका नाम ही है संसाधन एवं विकास, तो आपके सवाल जो हैं, प्रश्न जो हैं संसाधन से एक ना एक क्वेश्चन या एक ना एक प्रश्न ज़रूर पूछा जाएगा। तो जितने भी टाइप दिए गए, जितने भी प्रकार दिए गए हैं संसाधन के, संसाधन के जो भी प्रकार दिए गए हैं उन्हें अच्छे से हमें कर लेना होगा, जिससे कि उस पर एक आध भी कोई भी प्रश्न आए तो हम आसानी से आंसर कर सकें। ठीक है, देखो संभावी संसाधन और विकसित संसाधन में अंतर पूछा गया है। अब देखो, जो संभावी संसाधन होते हैं वे ऐसे संसाधन हैं जो किसी प्रदेश में विद्यमान होते हैं परंतु इनका उपयोग नहीं किया गया है। हमारे यहाँ मौजूद हैं, हमारे पास में है वो संसाधन, लेकिन अभी हमने उसका इस्तेमाल नहीं किया और आने वाले भविष्य में उनका इस्तेमाल हो सकता है। तो इसलिए इन्हें क्या कहा गया है, संभावी संसाधन कहा गया है कि भविष्य में ऐसी संभावना है कि उनका इस्तेमाल किया जा सकता है। ठीक है, उदाहरण के तौर पर जैसे भारत के पश्चिमी भाग, विशेषकर अगर हम बात करते हैं राजस्थान की, गुजरात की, यहाँ पर पवन और सौर ऊर्जा संसाधन की अपार संभावनाएं हैं। अब देखो यहाँ पर पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा की क्यों इन दोनों राज्यों में अपार संभावनाएं हैं, तो देखिए जो हमारी हमारा भारत है, भारत के बीच से होकर के जाती है कर्क रेखा, और कर्क रेखा पे आप लोगों ने पढ़ा होगा अपनी पहली क्लास में, पहली कक्षाओं में आपने पढ़ा होगा, कर्क रेखा पर जो सूर्य का ताप होता है वो लंबवत पड़ता है और अधिक आता है। ठीक है, इसका मतलब वहाँ पे सूर्य की ऊर्जा क्या आ रही है, ज़्यादा आ रही है। जो मैप मानचित्र है उसको देखिएगा एक बार। और जो कर्क रेखा है वो हमारी राजस्थान से भी होकर गुजरती है, राजस्थान राज्य से भी होकर गुजरती है और गुजरात राज्य से भी होकर के गुजरती है। कौन? कर्क रेखा। तो इसलिए यहाँ पर सौर ऊर्जा का अच्छा खासा हमारे पास क्या है, स्रोत है या ये संसाधन हो सकता है। लेकिन अभी तक हमने ना तो वहाँ पे सोलर पैनल लगाए उस हिसाब से, ना हमने अभी वहाँ पर इस तरीके का अवसंरचना तैयार की कि हम सौर ऊर्जा को वहाँ से इस्तेमाल कर सकें। इसका मतलब ये है कि वो कैसा संसाधन है, संभावी संसाधन है, संभावना है उस इलाके में। क्यों? क्योंकि वहाँ पर सूर्य की जो ऊर्जा आ रही है वह ज़्यादा आ रही है, ज़्यादा टेम्परेचर, ज़्यादा तापमान पड़ रहा है, लेकिन अभी हमने वहाँ पर उसको यूज़ करना नहीं शुरू किया, उसका इस्तेमाल करना नहीं शुरू किया है, क्योंकि अभी हमारी वहाँ पर अवसंरचना वगैरह तैयार नहीं हुई है। ठीक है, परंतु इनका सही ढंग से विकास नहीं हुआ है। तो संभावी संसाधन क्या हो गए कि जिनका जो हमारे पास विद्यमान है लेकिन अभी हमने उनका उपयोग नहीं किया है। ठीक है, नेक्स्ट आपका जो विकसित संसाधन है, अब विकसित संसाधन क्या होगा? इसके जस्ट अपोजिट, इसके जस्ट विपरीत होगा। वे संसाधन जिनका सर्वेक्षण किया जा चुका है और उनके उपयोग की गुणवत्ता और मात्रा निर्धारित की जा चुकी है, विकसित संसाधन कहलाते हैं। ठीक है, विकसित संसाधन कैसे संसाधन है? जिनका हमने सर्वेक्षण कर लिया, हमने सब कुछ देख लिया, चेक कर लिया कि ये संसाधन अच्छे हैं, इनको हम उपयोग कर सकते हैं, और हमने यह भी तय कर लिया कि प्रतिदिन हम कितना उसका उपयोग करेंगे, उपयोग करने की मात्रा भी हमने निर्धारित कर ली है और ये भी पता लगा लिया है कि कितना मिलेगा, कितना संसाधन वहाँ पे उपस्थित है। तो ये सारी चीज़ें हमने जिस संसाधन के लिए कर ली हैं उसे हम क्या कहते हैं? विकसित संसाधन कहते हैं। जैसे आपका जो कोयला है, जैसे आपका पेट्रोलियम है, ये सब किस में आ जाएगा? विकसित संसाधन में आ जाएगा। ठीक है, संसाधनों का विकास प्रौद्योगिकी और उनकी संभाव्यता के स्तर पर निर्भर करता है। ये तो बिल्कुल सही बात है कि जो भी संसाधन हैं हमारे यहाँ प्रकृति में या हमारे पास प्रकृति में संसाधन भरे पड़े हैं, बहुत संसाधन है हमारे पास में, लेकिन हम हर संसाधन का इस्तेमाल नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि या तो हमारे पास प्रौद्योगिकी नहीं है या फिर उससे संबंधित हमारे पास में कौशल नहीं है जो उसको हम इस्तेमाल कर सकें ज़्यादा से ज़्यादा, या फिर हमें उसकी जानकारी नहीं है। तो किसी संसाधन का प्रयोग करने के लिए या कोई भी वस्तु संसाधन कब बनेगी? जब हमें ये पता हो कि उसको कैसे हम प्रयोग करें, उसकी प्रौद्योगिकी हमारे पास हो, तब कोई चीज़ क्या बनेगी? संसाधन बनेगी। जैसे कि आप गाड़ी में पेट्रोल डालते हैं और गाड़ी आपकी चल पड़ती है, ठीक है। अगर यही नहीं पता होता कि पेट्रोल डालने से, या हमारे पास गाड़ी नहीं होती, हमें गाड़ी बनाना ही नहीं आता होता, गाड़ी नहीं होती हमारे पास, तो हम पेट्रोल का इस्तेमाल कैसे कर पाते? फिर वो हमारे लिए उपयोगी नहीं था, वेस्ट था, हमारे लिए व्यर्थ था। लेकिन वो उपयोगी कब हुआ? जब हमने गाड़ी बनाई। जब हमने गाड़ी कैसे बनाई? हमने गाड़ी बनाई प्रौद्योगिकी से, हमने गाड़ी बनाई प्रौद्योगिकी से, फिर हमने पेट्रोल उसमें डाला और अब हम चला सकते हैं उसको। तो संसाधन का हमने क्या कर लिया? इस्तेमाल कर लिया। कैसे कर लिया? प्रौद्योगिकी की वजह से कर लिया। तो संसाधन में प्रौद्योगिकी का बहुत बड़ा रोल होता है या भूमिका होती है। ठीक है, चलो आगे चलें।
अगले प्रश्न पर, अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, मृदा अपरदन से क्या अभिप्राय है? मृदा अपरदन के लिए उत्तरदायी कार, कारणों का वर्णन कीजिए। दो प्रश्न हैं यहाँ पर आपके पास में। पहले आपको बताना है मृदा अपरदन से क्या समझते हैं आप, और दूसरा आपको बताना है इसके लिए कौन से कारण जिम्मेदार हैं, वो हमें बताना है। ठीक, तो सबसे पहले देखो मृदा अपरदन क्या होता है। मृदा के कटाव और उसके बहाव की प्रक्रिया को मृदा अपरदन कहा जाता है। आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा, अब तो बरसात शुरू हो गई तो और अच्छे से देख पाएंगे, अगर नहीं देखा तो अब जब बारिश हो तब ज़रूर देखिएगा। इस तरीके से आपका क्या होता है, पेड़ है, मृदा है, उसके नीचे मिट्टी है, पानी आता है, बारिश होती है तो मृदा क्या होती है, बह के निकलने लगती है और नीचे कहीं जाकर के फिर बह जाती है। तो ये क्या है, बहना मृदा का, ये क्या है आपका मृदा का अपरदन। तो मृदा के कटाव और उसके बहाव की प्रक्रिया को मृदा अपरदन कहा जाता है। और जो मृदा के बनने की प्रक्रिया है, एक तरफ मृदा बनती भी रहती है और दूसरी तरफ मृदा का कटाव भी होता रहता है। तो ये दोनों प्रक्रियाएं क्या चलती हैं, साथ साथ चलती हैं और इनमें एक संतुलन बना रहता है। ठीक, एक तरफ मृदा बनेगी, मृदा का बनना चलेगा और दूसरी तरफ उसका अपरदन भी चलेगा और इनके बीच में एक संतुलन बना रहता है हमेशा। ठीक है, मृदा अपरदन और मृदा बनना, ये दोनों के बीच में एक संतुलन बना रहता है। किंतु वही मैंने पहले भी आपको बताया, जब हम इस संतुलन को बिगाड़ देते हैं, हम मृदा का अपरदन ज़्यादा कर देते हैं, पर उस स्पीड से, उस गति से मृदा बन नहीं पा रही है, तब हमारे लिए क्या समस्या उत्पन्न हो जाएगी, मृदा की कमी हो जाएगी, जो आजकल होने लगी है। हम मृदा का अपरदन ज़्यादा कर रहे हैं। मृदा का अपरदन कैसे कर रहे हैं, मृदा हमारे पास में रोक नहीं पा रहे हैं हम। हमने बिल्डिंग्स बना दी बड़ी बड़ी, हमने पेड़ काट दिए। पेड़ क्या करते थे, मृदा को रोक के रखते थे, अपनी जड़ों में बांध के रखते थे। अब जब मृदा हट रही है, क्यों हट रही है, पेड़ ही नहीं है। जब पेड़ रोक नहीं पा रहे हैं मृदा को, तो मृदा बहती जा रही है, समुद्र में जाकर के इकट्ठी होती जा रही है। तो मृदा बन धीमे रही है और उसका अपरदन तेजी से हो रहा है, इसीलिए हमारे लिए समस्या उत्पन्न हो रही है। ठीक, चलो वापस चलें अपने क्वेश्चन पर, अपने प्रश्न पर। किंतु विभिन्न मानवीय क्रियाओं से मृदा अपरदन तेजी से होने लगता है और इसके लिए निम्नलिखित कारण उत्तरदायी हैं। तो मृदा अपरदन क्या है, तो मृदा के कटाव, उसके बहाव की प्रक्रिया को मृदा अपरदन कहते हैं। और मृदा अपरदन क्यों हो रहा है, मानवीय क्रियाओं की वजह से मृदा अपरदन हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है। ऐसा नहीं है कि प्राकृतिक क्रियाओं की वजह से मृदा अपरदन नहीं होता या प्रकृति में कभी मृदा अपरदन होता ही नहीं है। प्रकृति में भी या प्राकृतिक रूप से भी मृदा का अपरदन होता है, लेकिन वह बहुत धीमे होता है। मनुष्य ने क्या किया है, उसकी गति को बढ़ा दिया है। ठीक है, तो कौन से कारक जिम्मेदार हैं, इन्हें हम दो में विभाजित कर सकते हैं। एक तो भौतिक कारक हो सकते हैं। ठीक, तो देखते हैं सबसे पहले भौतिक कारक। भौतिक कारक जैसे पहला, ढाल वाली भूमि पर <clears throat> अपरदन समतल भूमि की अपेक्षा ज़्यादा होता है। ये तो बहुत अच्छे से पता है। ढाल वाली भूमि, जैसे ये ढाल वाली भूमि है, आप किसी मिट्टी के टीले पर खड़े हो जाइए, ऊपर जाकर के यहाँ पर आप टीले पे खड़े हो जाइए, यहाँ से जितनी मिट्टी आप नीचे लेकर जाओगे, जितनी ज़्यादा मिट्टी लेकर जा सकते हो। लेकिन अगर आप किसी मैदान में, मिट्टी के मैदान में खड़े हो जाइए, एक टीले पे खड़े होइए और एक मैदान में खड़े होइए, मैदान में जब आप फिसलेंगे तो आप उतनी मिट्टी अपने साथ नहीं ले जा पाएंगे जितनी कि आप टीले से लेकर जा सकते हैं। तो अगर ढाल वाली भूमि है तो अपरदन ज़्यादा होता है, जबकि समतल भूमि में अपरदन कम होता है। दूसरा, तीव्र व मूसलाधार वर्षा से मृदा अपरदन होता है। जब बहुत तेज़ बारिश होती है तो मिट्टी पानी के साथ में तेज़ी से बह जाती है। तो एक कारक क्या हो सकता है मृदा अपरदन का? तीव्र व मूसलाधार वर्षा। पहला कारण क्या देखा था? ढाल वाली भूमि। अब यह मृदा की ऊपरी परत को अपने साथ बहाकर ले जाती है। ठीक है। तीसरा कारण, पवनें। जो आपकी हवा चलती है, जब हवा चलती है, आंधी आती है, तो देखिए आंधी में क्या होता है, पूरा घर गंदा हो जाता है, मिट्टी आती है बहुत सारी आंधी में, उसके साथ में उड़ के। तो जब पवन चलती है, आंधी का रूप ले लेती है पवन, तब बहुत बड़ी मात्रा में मृदा उड़ाकर ले जाती है और उसे कहीं ना कहीं ले जाकर क्या करती है, उसे निक्षेपित करती है। और जहाँ पे शुष्क मरुस्थलीय प्रदेश हैं वहाँ मृदा अपरदन का एक बड़ा कारण है पवन। तो ये आपका बहुविकल्पी प्रश्न में पूछा जा सकता है कि शुष्क मरुस्थलीय प्रदेशों में मृदा अपरदन का निम्नलिखित में से कौन सा बड़ा कारक है? पवन, जल, आपका ढाल, या फिर एक और कोई आपका ऑप्शन बना के दे देंगे। तो आपका सही जवाब होगा इसमें पवन। पवन जो आपके शुष्क मरुस्थलीय इलाके हैं, जैसे हमारा राजस्थान वाला इलाका, वहाँ पे मृदा अपरदन का बहुत बड़ा कारक है। तो ये थे भौतिक कारक। भौतिक कारक कैसे? जैसे ढाल वाली भूमि होगी तो मृदा अपरदन ज़्यादा, तीव्र मूसलाधार बारिश होगी तो मृदा अपरदन ज़्यादा, पवन बहुत तेज़ी से चलेगी, आंधी का रूप ले लेगी तो मृदा अपरदन ज़्यादा होगा। ठीक है, चलते हैं आगे।
मानवीय कारक, अब हम आ गए मानवीय कारक। अभी हमने देखे भौतिक कारक या उन्हें हम प्राकृतिक कारक भी कह सकते हैं। अब देखिए मानवीय कारक कारक जो हैं वो भी मृदा अपरदन के लिए जिम्मेदार हैं। जैसे नंबर एक, पहला, पशुओं द्वारा अत्यधिक चराई से भूमि पर वनस्पति का आवरण समाप्त हो जाता है। इस स्थिति में मृदा पर जल और वायु का प्रभाव तीव्र होता है। एक आपका क्या था, जहाँ पर पशु चराते हैं, जो आपकी ऐसी वाली भूमि थी, वहाँ पर पहले क्या था, बहुत ज़्यादा घास थी, लेकिन उस वो घास आपने क्या किया, ढेर सारे पशु उस पर चराने शुरू कर दिए। उनका जब नंबर बढ़ा, उनकी जब संख्या बढ़ी पशुओं की, तो घास उतनी है नहीं, उससे कहीं ज़्यादा आप क्या ले आए, पशु ले आए। तो क्या होगा, सारे पशु घास को जल्दी जल्दी ख़त्म कर देंगे, तो मृदा आपकी जो इलाका था या जो भूमि थी वो कैसी हो जाएगी, खाली हो जाएगी। जब खाली हो जाएगी तो क्या होगा, उसका अपरदन बढ़ जाएगा। दूसरा, वृक्षों की जड़ें मृदा की रक्षा करती हैं, अभी मैंने बताया, और वनों के कटाव से मृदा अपरदन तेज हो रहा है, क्योंकि पानी और पवनों के बहाव को वृक्ष कम कर सकते हैं। बिल्कुल सीधी सी सिंपल सी बात है ये तो। तीसरा, कृषि के गलत तरीके से भी मृदा अपरदन होता है। अगर आप कृषि कार्य सही तरीके से नहीं कर रहे हैं तो आपके जो मृदा है उसका अपरदन ज़्यादा होता है। जैसे गलत ढंग से हल चलाने, अगर फॉर एग्जाम्पल उदाहरण के रूप में जो ढाल पर ऊपर से नीचे की ओर हल चलाने से, अब देखो ये है ढाल, ठीक है, ये ढाल है, यहाँ पे आपको खेती करनी है, आप क्या कर रहे हो, ऊपर से नीचे की तरफ हल लेकर के आ रहे हो, तो क्या होगा, मिट्टी तो अपने आप में अपरदन होगा, मृदा का अपरदन होगा। आपको क्या करना चाहिए, इसके समानांतर ऐसे हल चलाना चाहिए, ठीक। जब आप इस तरीके से हल चलाएंगे तो मृदा का अपरदन नहीं होगा, खड़ा हल चलाएंगे तो मृदा का अपरदन होगा ही होगा। तो क्या होता है, हल चलाने से वाहिकाएं बन जाती हैं जिसके अंदर से बहता पानी आसानी से मृदा का कटाव करता है। तो तीसरा मानवीय कारण क्या हो गया, अगर हम सही तरीके से कृषि कार्य नहीं करते हैं, ढाल वाले इलाकों पर ऊपर से नीचे की तरफ हल चला देते हैं, तो मृदा क्या होती है, अपरदित हो जाती है। चौथा, खनिज पदार्थ निकालने के लिए खनन कार्य से भी मृदा अपरदन होता है। बिल्कुल सही बात है। आपको कहाँ से, जैसे कोयले की खदान है हमारी, आपकी आपका जो लोहा निकलता है उसकी खदानें हैं, बड़ी बड़ी सीमेंट निकालने की खदानें, मतलब आपकी जो बालू निकलती है, खनन कार्य जो होता है, ये सारा, जैसे गंगा के पास का इलाका, वहाँ पे क्या होता है, खनन किया जाता है, है ना, बालू निकाली जाती है, बजरी निकाली जाती है, तो इन्हें निकालने के लिए भी हम क्या करते हैं, मृदा का अपरदन होता है इनसे भी।
पांचवा, मनुष्य भवन निर्माण कार्य के लिए रोड़ी, बजरी, संगमरमर, बदरपुर आदि प्राप्त करने के लिए छोटी बड़ी पहाड़ियों को गहरे गड्ढों में परिणत कर देते हैं। बिल्कुल सही बात है। हम लोग क्या करते हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंग बनाने के लिए, बड़ी बड़ी इमारतें बनाने के लिए, या फिर हमें क्या चाहिए होता है, घर बनाने हैं, उसके लिए रोड़ी चाहिए, बजरी चाहिए, तो हम क्या करते हैं, मृदा को निकालते हैं। आप क्या करते हो, बहुत बड़ी चट्टान, उसको डायनामाइट लगा के फोड़ते हैं, तो क्या होता है, मृदा तो मिल जाती है लेकिन वो चट्टान पूरी गड्ढे में परिवर्तित हो जाती है और उसकी सारी मृदा हम उपयोग कर लेते हैं। मृदा हमने क्या किया, अपरदन कर दिया मृदा का। ठीक है, तो इस तरीके से मृदा अपरदन हमने देखा और मृदा अपरदन के क्या कारण हैं, दो कारक हमने देखे, एक भौतिक और एक आपका मानवीय। ठीक, एक और बस आपका प्रश्न बचा है, ये है स्वामित्व के आधार पर संसाधनों के विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। ठीक, अब फिर से आपको स्वामित्व के आधार पर बताना है। तो स्वामित्व के आधार पर जो संसाधन है, सबसे पहला व्यक्तिगत संसाधन। व्यक्तिगत संसाधन यानी किसी एक व्यक्ति के पास में, आपके पास में हो सकता है, मेरे पास में हो सकता है, उसे हम क्या कहते हैं, व्यक्तिगत संसाधन कहते हैं। जैसे कुछ भूमि आपके पास होगी, आपके जो आपके परिजन हैं उनके पास होगी, कोई सा बाग हो सकता है उनका, अगर आप लोग किसान वर्ग से होंगे तो आपका बाग हो सकता है, तो तालाब हो सकता है। इन्हें हम सब क्या कहते हैं, व्यक्तिगत, जिस पे सिर्फ एक व्यक्ति का अधिकार हो। दूसरा सामुदायिक स्वामित्व वाला, जैसे आपके घर के पास में पार्क होता होगा तो वो एक आपकी सोसाइटी होती है, वहाँ पे पार्क बना होता है, तो उस पर सब पूरे जो सोसाइटी के लोग होते हैं, पूरे जो समुदाय के लोग होते हैं, सबका अधिकार होता है, सब सुबह सुबह जाते हैं वहाँ पे टहलने घूमने के लिए। तो ऐसे संसाधन को हम क्या कहते हैं, सामुदायिक। जैसे मंदिर है आपका, मंदिर क्या है, सामुदायिक संसाधन है। ठीक है, तीसरा तीसरा आपका होता है राष्ट्रीय संसाधन। कुछ संसाधन ऐसे होते हैं जो राष्ट्र के होते हैं, जैसे भारत राष्ट्र है, देश है, इसके संसाधन रेल, रेल पूरे राष्ट्र का संसाधन है, तो उसे क्या बोलते हैं हम, राष्ट्रीय संसाधन बोलते हैं, जिस पर किसका अधिकार होता है, राष्ट्र का अधिकार होता है। ठीक है, चौथा हो सकता है अंतर्राष्ट्रीय संसाधन। अब बहुत सारे राष्ट्रों का जिस संसाधन पर अधिकार है उसे हम क्या बोलते हैं, अंतर्राष्ट्रीय संसाधन कहते हैं। जैसे समुद्र, जैसे आपका अंतरिक्ष, ये क्या है, एक तरीके से अंतर्राष्ट्रीय संसाधन है, क्योंकि इस पर किसी एक राष्ट्र का नहीं बल्कि बहुत सारे राष्ट्रों का एकाधिकार है या फिर उनका अपना अधिकार है इस संसाधन पे, इसलिए इसे हम कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय संसाधन। ठीक, तो ये आपके इस तरीके से स्वामित्व के आधार पर चार प्रकार हुए संसाधन के, व्यक्तिगत, सामुदायिक, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय। ठीक, चलिए तो इसी के साथ आपका ये जो आपका अध्याय था ये आपका समाप्त होता है। इससे हमने कुछ जो महत्वपूर्ण प्रश्न थे वो देखे। आप लोग लगातार अपने आंसर लिख लिख के देखते रहिए और Vidya Question Bank को सॉल्व करते रहिए। Thank you so much.